नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ET Now Swadesh पर। मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश Tax Mantra, जिसमें कि हम टैक्स से जुड़े जो भी आपकी उलझने हैं वो इस शो में सुलझाने की कोशिश करते हैं। और साथ ही अगर आपके भी कुछ सवाल हैं तो आप हमें भेजिए। हमारी कोशिश यही रहेगी ज़्यादा से ज़्यादा सवालों को शामिल करने की और आपकी जो मुश्किलें हैं टैक्स से जुड़ी वो इस शो के ज़रिए थोड़ी आसान करने की हमारी कोशिश रहती है। अब चलिए शो की शुरुआत करते हैं और आज हम फोकस करेंगे house property से जुड़े इनकम टैक्स के नियमों पर, क्योंकि घर खरीदना तो सभी का सपना होता है और उस सपने को साकार करने के लिए हम काफ़ी ज़्यादा कोशिशें करते हैं, काफ़ी ज़्यादा सेविंग करते हैं, उसकी प्लानिंग भी काफ़ी होती है। लेकिन आपको ये भी पता होगा कि जब आप किसी भी तरीके की property में डील करने जाते हैं तो उससे जुड़ी जो टैक्स लाइबिलिटी भी है वो भी आपके ऊपर आ, आ, आ सकती है। तो किस तरीके की property में कितना निवेश करना चाहिए, कितना टैक्स लाइबिलिटी उस पर बन रही है, ये सब आज हम समझने की कोशिश करेंगे। बेसिकली टैक्स से जुड़े नियमों को आज समझने की कोशिश करेंगे, जिससे कि आप अपने जो property खरीदने की प्लानिंग है वो और थोड़ी बेहतर तरीके से कर सकें और अपने टैक्स को बचाते हुए आप अपने घर खरीदने का सपना भी पूरा कर सकें। तो चलिए शो की शुरुआत करते हैं और आज हमारे साथ जुड़े हैं जाने माने tax expert Balwant Jain. Balwant ji, thank you so much ET Now Swadesh को समय देने के लिए। वैसे तो हमने काफ़ी बार चर्चा की है house property से जुड़े नियमों पर, लेकिन आज और थोड़ा विस्तार से इसको समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मुझे ध्यान है कि काफ़ी बार कुछ चीज़ें टच अप ऑन होकर छूट जाया करती थी, लेकिन फिर हमने आपसे बात की और आपने इस पर जोर भी दिया कि कुछ चीज़ों को, कुछ नियमों को विस्तार से यहाँ पर समझने की ज़रूरत है। तो उन्हीं चीज़ों को और उन्हीं छोटे-छोटे पॉइंट्स को आज हम अपने दर्शकों को समझाने की कोशिश करेंगे इस चर्चा के ज़रिए। तो सबसे पहला सवाल तो यही होगा कि इनकम टैक्स लॉ में, लॉ के अंतर्गत कितने घर हैं जो कि एक आम आदमी, एक Tax payer ओन कर सकता है। साथ ही आपसे ये भी समझना चाहेंगे कि बैंकिंग लॉ के अंडर में भी क्या कुछ ऐसे नियम है, नियम है कि इतने ही घर खरीद तक आपको ये लोन अप्रूव हो सकते हैं। तो इस नियम के बारे में थोड़ा विस्तार से हमें समझाइए।
देखिए पूजा, ऐसा है कि न तो इनकम टैक्स लॉ में या न बैंकिंग लॉ में कोई रेस्ट्रिक्शन है कि आप कितने घर ले सकते हैं या कितने घर के लिए Home Loan ले सकते हैं।
हम्म।
पहले मैं बैंकिंग लॉ का बताता हूँ कि आपकी जो, जो लोन है, Home Loan है, सर्विस करने की कैपेबिलिटी के हिसाब से आप जितने घर के लिए या जितनी बार चाहें आप लोन ले सकते हैं। इसी तरह से इनकम टैक्स लॉ में भी आप कितने घर ओन कर सकते हैं इसके बारे में कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, आप चाहे जितने घर ओन कर सकते हैं। परंतु एक नियम है कि आपके जो ओन हुआ घर है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा आप दो house property है उसको आप सेल्फ ऑक्यूपाइड क्लेम कर सकते हैं, क्योंकि सेल्फ ऑक्यूपाइड property का जो उस पर कोई टैक्स नहीं आता है, उसका टैक्सेबल वैल्यू एनुअल वैल्यू है वो नील होता है। परंतु अगर आप दो से ज़्यादा आपकी खुद की property आपके सेल्फ यूज के लिए रखते हैं या आपके कोई रिलेटिव वगैरह उसमें रहते हैं जिस पे आपको रेंट नहीं मिल रहा है, तो आपको जो दो से ज़्यादा जितनी कुल मिला के जितनी सेल्फ ऑक्यूपाइड property है उसमें से आपको दो property सेलेक्ट करनी पड़ेगी कि ये मैं ट्रीट कर रहा हूँ मेरी सेल्फ ऑक्यूपाइड property है, और उसके अलावा जो एक्स्ट्रा property सेल्फ ऑक्यूपाइड है वो माना जाएगा जैसे deemed to have been let out, मतलब आपने किराए पे दी हुई है और
हम्म।
हम्म, ठीक है, तो ये है कुछ, अ, वैसे तो कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप चाहे तो कितनी भी property खरीद सकते हैं, लेकिन उसके ऊपर फिर जो टैक्स लाइबिलिटी बनती, बन सकती है और बैंकिंग के नियम क्या कहते हैं, आपको कितना और पे आउट आपके तरफ से जा सकता है, ये हमने अभी थोड़ा समझने की कोशिश की। property खरीदने में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, लेकिन जितनी property आप रख रहे हैं फिर उससे जुड़े लाइबिलिटी का भी आप ध्यान रखिए। बलवंत जी, अक्सर हम देखते हैं घर खरीदने वक्त एक आम आदमी, क्योंकि इस अब इस समय property के रेट्स भी इस तरीके से बढ़ रहे हैं, एक आम आदमी अपने घर खरीद का जो सपना है वो Home Loan के ज़रिए ही काफ़ी हद तक पूरा कर सकता है, या तो उसकी कोई पुश्तैनी property हो जिसको कि वो बेच के नई property में निवेश कर रहा है, वो एक अलग बात है, लेकिन ज़्यादातर होम बायर्स यही करते हैं कि Home Loan के ज़रिए वो एक अपना ड्रीम पूरा करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे में इनकम टैक्स के नियमों में क्या कुछ छूट मिलती है जब वो रीपेमेंट करते हैं Home Loan का? तो
देखिए पूजा, ऐसा है कि अभी ओल्ड टैक्स रेजिम और न्यू टैक्स रेजिम दो टैक्स रेजिम है।
जी जी जी।
तो ये जो Home Loan रीपेमेंट का जो डिडक्शन है वो ओल्ड टैक्स रेजिम में मिलता है सेक्शन 80C में, और ये डिडक्शन कुल मिला के डेढ़ लाख रुपया है।
हम्म।
एक हो, एक से ज्यादा, पाँच, चार property, दस property हो, कुल मिला के डेढ़ लाख रुपए का आपको डिडक्शन मिलता है रीपेमेंट का। परंतु ये जो डेढ़ लाख की अमाउंट है वो एक्सक्लूसिव Home Loan रीपेमेंट के लिए नहीं है, उसमें दूसरी बहुत सारी आप आइटम आ जाती है, जैसे आपका पीपीएफ है, पीएफ है, ईएलएसएस है, बच्चों की स्कूल फीस है, लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम है, तो ये सब सबको कुल मिला के उस पर आपको डेढ़ लाख रुपए का डिडक्शन मिलता है। इसमें ऐसा है पूजा कि अगर आपने जो घर खरीदा है और अगर वो खरीदने के साल के एंड में, मतलब आपने कोई भी साल में खरीदा, उस साल के एंड से पाँच साल के भीतर भीतर अगर उस घर को आप वापस बेच देते हैं तो ये जो सेक्शन 80C का जो बेनिफिट आपने क्लेम किया है वो रिवर्स हो जाता है और जिस साल ये property आप बेचते हैं उस साल आपकी आपकी इनकम में शामिल हो जाता है, जो डिडक्शन आपने क्लेम पहले क्लेम किया है।
हम्म, ठीक है। अब आपने न्यू टैक्स रेजिम और ओल्ड टैक्स रेजिम की भी चर्चा की, तो क्या कुल मिला के फिर यही समझना चाहिए कि जो भी Home Loan, जो भी होम बायर हैं, अगर उन्होंने लोन लेकर किया है तो आप उनको फिर यही सलाह देंगे कि उनके लिए अभी फ़िलहाल ओल्ड टैक्स रेजिम ही लेना बेहतर होगा, या फिर और ज़्यादा कुछ पैरामीटर्स भी हैं जिन्हें उन्हें समझने की ज़रूरत है? क्योंकि हम देख रहे हैं कि अब काफ़ी लोग धीरे-धीरे न्यू टैक्स रेजिम की तरफ ऑप्ट कर रहे हैं, बट अगर Home Loan लिया है तो उनके लिए क्या बेहतर विकल्प होगा?
देखिए पूजा, ऐसा है कि सिर्फ Home Loan के बेसिस पे आप डिसाइड नहीं कर सकते कि आपका ओल्ड टैक्स रेजिम अच्छा है या न्यू टैक्स रेजिम अच्छा है।
जी। बिल्कुल।
बहुत सारे फैक्टर्स है, जैसे अगर आप सैलरीड है तो आपको दूसरे भी जैसे HRA का बेनिफिट मिलता है, एलटीए का बेनिफिट ओल्ड टैक्स रेजिम में मिलता है, वो न्यू में नहीं मिलता है। तो वैसे एज अ थंब रूल अगर आप कहें कि अगर आपके पास Home Loan है और अगर आप सैलरीड है, HRA, LTA वगैरह मिलता है तो आपको ओल्ड टैक्स रेजिम फायदेमंद रहेगा। परंतु आप सिर्फ Home Loan के बेसिस पे डिसाइड नहीं कर सकते कि आपको ओल्ड टैक्स रेजिम में जाना है या न्यू टैक्स रेजिम में जाना है। अगर आप सैलरीड है तो आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। जब आप अपना इनकम टैक्स का रिटर्न भरने बैठते हैं तब आप देख लीजिए ओल्ड टैक्स रेजिम में कितनी टैक्स लाइबिलिटी आती है, न्यू में कितनी आती है। जिसमें कम आती है वो ऑप्ट कर सकते हैं, क्योंकि सैलरी वाले लोग हैं वो हर साल चेंज कर सकते हैं, ओल्ड से न्यू, न्यू से ओल्ड।
बिल्कुल, तो ज़रूरी नहीं है कि आपने, क्योंकि इस तरह के सवाल बलवंत जी हमें काफ़ी सारे आए हैं, इसलिए ये पूछा मैंने, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आपने Home Loan ले लिया है इस वजह से आपकी लायबिलिटी ओल्ड टैक्स रेजीम में कम हो जाएगी। इसके अलावा भी काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं जिनको कि आपको समझने की ज़रूरत है। हो सकता है कि जब आप फाइनल कैलकुलेशन करें तो न्यू टैक्स रेजीम में आपकी टैक्स लायबिलिटी कम बने। तो प्रॉपर कैलकुलेशन के साथ फाइनेंशियल एक्सपर्ट की मदद लेकर, अपने सीए की मदद लेकर इस चीज़ का कैलकुलेशन करें और फिर जो भी रेजीम आपके लिए बेहतर है वो आप उसका चुनाव करें। बलवंत जी, अब आपसे ये समझना चाहेंगे कि Home Loan पर जो इंटरेस्ट ब्याज हम देते हैं, किस तरह के फ़ायदे वहाँ पर मिल सकते हैं, कि, कितने property तक की छूट वहाँ पर मिलती है हमें?
देखिए पूजा, ऐसा है कि जो Home Loan का पे, जो Home Loan या आप इवन फ्रेंड्स रिलेटिव से भी घर खरीदने के लिए, अंडर कंस्ट्रक्शन के लिए, रिपेयर के लिए, रिनोवेशन के लिए जो पैसा उधार लेते हैं तो आपको सेक्शन 24 बी में डिडक्शन मिलता है।
हम्म।
पहले मैं बताता हूं आपको, ओल्ड टैक्स रेजिम में मैक्सिमम टू house property जो मैंने बताया कि आप सेल्फ ऑक्यूपाइड क्लेम कर सकते हैं, तो उस पर मैक्सिमम दो property कुल मिला के दो लाख रुपए तक का आप इंटरेस्ट का क्लेम कर सकते हैं। अगर property किराए पे दी हुई है या deem to have been let out है तो आप जितना भी इंटरेस्ट पेमेंट कर रहे हैं पूरा का पूरा क्लेम कर सकते हैं। परंतु house property के हेड पे मैक्सिमम दो लाख रुपए तक का जो लॉस होता है वो आप दूसरी इनकम के सामने करंट ईयर में एडजस्ट कर सकते हैं और बाकी का जो लॉस रह जाता है वो अगले आठ साल आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं और उसको आप house property की इनकम के सामने एडजस्ट कर सकते हैं। ये तो हो गया ओल्ड टैक्स रेजिम का। न्यू टैक्स रेजिम में अगर आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड property है तो आपको इंटरेस्ट का कोई डिडक्शन में नहीं मिलेगा। अगर property let out है तो मैक्सिमम जितना रेंट की टैक्सेबल इनकम होती है उतना आप इंटरेस्ट क्लेम कर सकते हैं। मतलब आप कोई भी लॉस house property हेड में दूसरे हेड के सामने एडजस्ट नहीं कर सकते न्यू टैक्स रेजिम में। अच्छा, एक बात और बताना चाहूंगा पूजा की, जैसे मैंने बताया कि आप अगर घर बेच देते हैं तो एटीसी का जो टैक्स बेनिफिट क्लेम किया वो रिवर्स हो जाता है। ऐसा रिवर्सल का प्रो, जो प्रोविजन है वो इस इंटरेस्ट के संदर्भ में नहीं है।
हम्म।
ठीक है, तो ये एक क्लैरिफिकेशन यहाँ पर सर की तरफ से। चलिए अब आगे बढ़ते हैं इस चर्चा को और आगे लेके जाते हैं। और बलवंत जी, हमने अक्सर देखा है कि कुछ लोग अंडर कंस्ट्रक्शन property में भी निवेश करते हैं और उसके लिए भी Home Loan वो लेते हैं। तो ये जो अंडर कंस्ट्रक्शन पर लोन लिया है और उस पर जो ब्याज दे रहे हैं, क्या उसमें भी कुछ टैक्स के फायदे मिलते हैं वहाँ पर?
देखो पूजा, ऐसा है अंडर कंस्ट्रक्शन property के लिए भी जो आप मनी बोरो करते हैं उसमें आपको डिडक्शन मिलता है, परंतु डिडक्शन आपको जिस साल property तैयार हो जाती है और आप उसका पोजेशन लेते हैं उस साल से मिलता है।
हम्म।
उसके पहले वाले साल में जो आपने इंटरेस्ट पेमेंट किया है उसका कुल इंटरेस्ट का वन फिफ्थ जो इंटरेस्ट है वो जो रेगुलर उस साल का इंटरेस्ट है उसके साथ में मिला के आप पाँच साल तक क्लेम कर सकते हैं। मतलब मैक्सिमम ट्वेंटी परसेंट जो पुराना ई, इसको प्री ईएमआई इंटरेस्ट बोलते हैं, उस पर वो क्लेम कर सकते हैं। तो मतलब ऐसा है कि अगर पूजा आपने अंडर कंस्ट्रक्शन property पोजेशन लेने के अंदर पाँच साल के भीतर भीतर बेच दी तो जो प्री ईएमआई का इंटरेस्ट है वो आपका बाकी वाले साल का लैप्स हो जाएगा।
हम्म, ठीक है, तो ये है सलाह आपके लिए। अब बात करते हैं रेंटल इनकम की, क्योंकि जब आप property में डील करते हैं तो फिर आ, हम देखते हैं कि एक रेंटल इनकम भी होती है, क्योंकि काफ़ी लोग property लेकर उसको रेंट पर चढ़ा देते हैं, तो इस तरह की property इनकम पर भी टैक्स लगता है। बलवंत जी, आपसे समझना चाहेंगे जो रेंटल इनकम है इस पर टैक्स के नियम क्या कहते हैं और जो भी एक्सपेंसेस एक घर खरीदार देता है क्या उसको रेंटल इनकम के अगेंस्ट क्लेम कर सकते हैं?
देखिए पूजा, ऐसा है कि जो किराए पे आप property उठाते हैं और उसकी जो इनकम है वो house property हेड में टैक्सेबल होती है।
हम्म।
तो जो लैंडलॉर्ड म्यूनिसिपल टैक्स पेमेंट करता है वो आपके जो रेंट है उसमें से कम हो जाता है, और उसके बाद जो वैल्यू आती है जिसको एडजस्टेड एनुअल वैल्यू बोलते हैं, उसका 30% आप स्टैंडर्ड डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं रिपेयर के लिए या और दूसरा रख रखाव के लिए, भले आपका खर्चा कुछ भी नहीं हुआ, ये स्टैंडर्ड डिडक्शन है 30%। और इसके अलावा जैसे मैंने आप पहले ही डिस्कस कर दिया कि आपको इंटरेस्ट पेमेंट का डिडक्शन मिलता है जो वेरी करता है डिपेंडिंग ऑन कि आपका सेल्फ ऑक्यूपाइड है या let out property है। अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो, तो एनुअल वैल्यू आपका जीरो ही हो जाएगा, और let out है तो आपका रेंट का जो 70% है उसमें, उसमें से फिर ये इंटरेस्ट का डिडक्शन भी मिलेगा।
ओके, तो ये है सलाह, अगर आपकी रेंटल इनकम आ रही है तो इन बातों का आप ध्यान रखिए। और जैसे कि हमने शो की शुरुआत में बात भी की थी कि property, घर खरीदारी से जुड़े जो भी हम छोटी-छोटी चीज़ें हैं उन सारे एक्सपेक्ट को हम यहाँ पर टचअप ऑन करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि बजट में जो घोषणा है उसके बाद काफ़ी बार property से जुड़े टैक्स के नियमों पर हमने चर्चा की है, लेकिन आज एक यहाँ पर एक छोटी-छोटी माइन्यूट चीज़ें भी हम डिस्कस करने की यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं। और अब बात करेंगे HRA की, house रेंट अलाउंस की। यहाँ पर क्योंकि ये सैलरी क्लास के लिए एक काफ़ी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है जिसके बदले उसको काफ़ी सारे टैक्स बेनिफिट मिलते हैं, तो बलवंत जी इसके बारे में कुछ बताइए। सैलरी क्लास जो भी रेंट पे कर रहा है उसे HRA मिल रहा है, किस तरीके से वो उसका फ़ायदा उठा सकता है?
देखिए, HRA का बेनिफिट उसी व्यक्ति को मिलेगा सैलरीड को जिसको उसका एम्प्लॉयर HRA देता है। और डिडक्शन जो है ये मैं तीन अमाउंट बता रहा हूँ, उसमें से जो कम है, कम से कम मिनिमम है, उस पर मिलेगा।
हम्म।
एक तो जो HRA आया है वो है। इसके अलावा अगर आप मेट्रो सिटी में रहते हैं तो आपका पच्चीस पचास परसेंट बेसिक सैलरी का, दूसरी सिटीज में है तो फोर्टी परसेंट। और तीसरी जो आइटम है, आपने रेंट पेमेंट किया है वो आपके दस परसेंट सैलरी के दस परसेंट से जो जो एक्सेस है वो अमाउंट। तो मतलब मैंने जो सो ये तीन अमाउंट जो बताई है वो तीन अमाउंट में से जो कम है उस पर डिडक्शन मिलेगा। पर ये डिडक्शन आपको उसी property के लिए मिलेगा जो property आपकी खुद की नहीं है, जिसमें आप रह रहे हैं और जिसके लिए आप रेंट का पेमेंट कर रहे हैं।
हम्म, ओके, तो आ, ये कुछ फ़ायदे हैं HRA के और इसको क्लेम कैसे कर सकते हैं ये भी हमने आपको बताया। लेकिन बलवंत जी, कुछ लोग HRA भी क्लेम करते हैं और उन्होंने Home Loan भी लिया होता है, उस पर भी ब्याज वो दे रहे होते हैं, तो ये दो चीज़ें हैं, क्या इन दोनों को एक साथ जब आईटीआर फाइल करते समय दिखाया जा सकता है और किस तरीके से दिखा सकते हैं?
देखिए पूजा, ऐसा है कि इनकम टैक्स एक्ट में कोई ऐसा रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि अगर आप HRA क्लेम कर रहे हो तो Home Loan का बेनिफिट नहीं कर सकते हो या वाइस वर्सा।
हम्म।
तो एज लॉन्ग एज आप दोनों जो के प्रोविजन है, सेक्शन है, उसको कंप्लाई करते हैं तो आप दोनों क्लेम कर सकते हो। जैसे मैं उदाहरण के लिए, आपका खुद का घर है वो आपने किराए पे दे दिया है और आप किराए के मकान पे रह रहे हो, तो आपको जो, जो खुद का घर किराए पे दिया उस पर Home Loan का बेनिफिट मिलेगा, आप HRA का बेनिफिट भी ले सकते हो। इवन मैं बताता हूँ पूजा कि अगर आपका खुद का घर है जो खाली है, जिसमें आप रह नहीं पा रहे हैं क्योंकि आप जहाँ नौकरी कर रहे हैं वो वहां से बहुत दूर है, तो आप जहाँ पे नौकरी कर रहे हैं वहां पे आपको अगर घर किराए पे लेना पड़ रहा है तो उस स्थिति में भी आप HRA का भी बेनिफिट ले सकते हैं और जो घर आपका जिसके लिए Home Loan लिया उसको सेल्फ ऑक्यूपाइड property बता के उस पर Home Loan का बेनिफिट भी ले सकते हैं।
हम्म।
ठीक है, ये तो बात की आपने HRA की जो कि एम्प्लॉयर से हमें मिल रही है, उसके सामने कैसे क्लेम करना है, कैसे रेंटल बेनिफिट उठा सकते हैं, ये हमने बात की। लेकिन अब कोई एक सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन है, क्या वो भी इस तरीके के जो भी रेंट पे कर रहा है उसके सामने कुछ बेनिफिट से एक सेल्फ एम्प्लॉयड Tax payer को भी मिल सकते हैं क्या?
अगर सेल्फ एम्प्लॉयड व्यक्ति है, अगर वो रेंट का पेमेंट कर रहा है और उसकी कोई कहीं पे भी इंडिया में दूसरी कोई सेल्फ ऑक्यूपाइड property नहीं है, या उसके फैमिली मेंबर या स्पाउस या चीफ की जहाँ पे के किराया दे रहा है वहां पे कोई property नहीं है, तो वो सेक्शन एटी जी जी में डिडक्शन क्लेम कर सकता है।
हम्म।
वो डिडक्शन मैक्सिमम पाँच हजार रुपया पर प्रति महीना है और उस पर भी जो, जो उसकी ग्रॉस टोटल इनकम है, टैक्सेबल इनकम है, उसका 25% से ज्यादा नहीं हो सकता। और वो डिडक्शन है वो मिलेगा आपको, आपका जो रेंट पेमेंट आप कर रहे हैं वो आपकी जो टैक्सेबल टोटल इनकम है उसका 10% से जो ज्यादा है उस पर मिलेगा। मतलब मैंने जैसे बताया कि मैक्सिमम 5000 मिलेगा और ये तीन अलग-अलग, अ, लिमिट है, उसमें से जो लोएस्ट होगा वो डिडक्शन एटीजीजी में सेल्फ एम्प्लॉयड को मिलेगा।
हम्म, ठीक है, तो ये चर्चा हुई रेंट को लेकर, HRA अगर आपको मिल रहा है तो किस तरीके से आप क्लेम कर सकते हो, ओवरऑल रेंटल बेनिफिट क्या हो सकते हैं, टैक्स के नियम क्या कहते हैं उस पर, ये हमने चर्चा की। balwant जी, अब आपसे समझना चाहेंगे क्योंकि थोड़ा बजट को भी यहाँ पर हम टच अपॉन करने की कोशिश करेंगे। बजट में काफ़ी सारी घोषणाएं हुई थी, एलटीसीजी नियमों में बदलाव हुए थे और उसमें ये कन्फ्यूजन काफ़ी हुई कि अगर कोई अपनी property बेच रहा है तो उस समय किस तरह के टैक्स इम्प्लीकेशंस आ सकते हैं, आ, क्या रेट पर उसको टैक्स देना पड़ सकता है, इस तरह का लेकर कंफ्यूजन काफ़ी सारी हुई। तो वही आपसे समझना चाहेंगे कि जब house property की बिक्री होती है तो किस रेट पर टैक्स की लाइबिलिटी बनेगी और कितना टैक्स देना पड़ सकता है, और बजट में क्या कुछ अनाउंसमेंट हुई, इससे भी लिंक करके थोड़ा हमारे दर्शकों को आप समझाएँ।
देखिए पूजा, ऐसा है कि अगर आपकी property तेईस जुलाई 2024 के पहले खरीद खरीदी हुई है तो आपको ऑप्शन है कि आप या तो प्लेन साढ़े बारह परसेंट जो गेन है, कैपिटल गेन है, उस पर टैक्स भरे या इंडेक्सेशन का बेनिफिट लेके उसमें बीस परसेंट का टैक्स भरे।
हम्म।
तो और ये जो होल्डिंग पीरियड रिक्वायरमेंट है वो दो साल है, मतलब कम से कम दो साल आपको वो property आपकी रखी हुई होनी चाहिए। जहाँ तक लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे एग्जम्पशन का सवाल है, जैसे आप रेसिडेंशियल house बेच के रेसिडेंशियल house लेते हैं तो पहले क्या था कि आपको इंडेक्स इंडेक्सेशन का बेनिफिट मिलता था, मतलब आप कॉस्ट को इंडेक्स करते थे और इंडेक्स कैपिटल गेन ही इन्वेस्ट करना पड़ता था। अभी इंडेक्सेशन का बेनिफिट ब्रॉडली निकल गया है except for calculation of tax liability. तो आपको जो सेक्शन 54 में नई house property में पैसा जो निवेश करना है वो आपको ये जो बिना इंडेक्सेशन के कैपिटल गेन आएगा वो करना पड़ेगा।
हम्म, बिल्कुल। तो बलवंत जी थोड़ा तरीका भी हमें समझाइए, क्योंकि टैक्स लाइबिलिटी तो बन रही है, क्योंकि जब property बेचते हैं तो उसमें कैपिटल गेन होता है, मुनाफा होता है, तो उस मुनाफे को कैसे प्रोटेक्ट किया जाए, अपनी टैक्स लाइबिलिटी हम किस तरीके से कम कर सकते हैं, इसके भी कुछ तरीके बताइए, क्या नियम है टैक्स में?
देखिए पूजा, ऐसा है कि आप रेसिडेंशियल house property बेच रहे हैं और अगर लॉन्ग टर्म है, शॉर्ट टर्म है, दो साल के भीतर भीतर बेच दिया तो आपकी इनकम में ऐड होगा वो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन और आपको टैक्स भरना पड़ेगा।
हम्म।
अगर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है तो आपके पास दो रास्ते हैं, मतलब एक तो जो कैपिटल गेन है, प्योर कैपिटल गेन है, वो आप यूज करिए नया रेसिडेंशियल house खरीदने के लिए दो साल के भीतर भीतर या तीन साल के भीतर भीतर नया बनवा दीजिए। अगर आपने एक साल के पहले पहले भी अगर कोई घर रेसिडेंशियल house खरीदा है तो भी आप ये सेक्शन 54 का एग्जम्पशन ले सकते हैं।
हम्म।
इसके अलावा दूसरा जो रास्ता है उसमें आप मैक्सिमम 50 लाख रुपए तक का जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है उसका बेनिफिट क्लेम कर सकते हैं। इसके लिए आपको जो चार स्पेसिफाइड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, एनएचएआई है, आरईसी है, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन और रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन, उनके कैपिटल गेन बॉन्ड्स है, वो आप घर बेचने के छह महीने के भीतर भीतर वो बॉन्ड खरीदने पड़ेंगे आपको।
हम्म और सर समय की थोड़ी कमी है, एक आखिरी सवाल आपसे लेंगे। ये जो अभी आपने नियम बताए ये रेसिडेंशियल property के लिए थे, कमर्शियल property पे भी क्या सेम ही नियम लागू होते हैं?
हाँ देखो पूजा, ऐसा है कि कमर्शियल रेसिडेंशियल property में आपको सेक्शन 54 में एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए कैपिटल गेन जो है वो निवेश करना पड़ता है, परंतु अगर कमर्शियल property है तो सेक्शन 54 एफ में डिडक्शन मिलता है और वो जो उस 54 एफ में डिडक्शन करने के लिए आपको कैपिटल गेन नहीं, परंतु जो पैसा आपके हाथ में आया है सेल कंसिडरेशन, वो इन्वेस्ट करना पड़ता है।
हम्म।
और जो दूसरा बेनिफिट है सेक्शन 54 ईसी का, वहां पे आपको कैपिटल गेन ही इन्वेस्ट करना पड़ता है।
ओके। जी।
मतलब भले आप रेसिडेंशियल property बेचिए या कमर्शियल property बेचिए, जो बॉन्ड में निवेश जो करना है वो आपको कैपिटल गेन का ही करना है। पर रेसिडेंशियल house में निवेश करना है तो रेसिडेंशियल house property बेचने पर आपको कैपिटल गेन ही निवेश करना है, कमर्शियल property बेचने पे आपको जो sale consideration, net sale consideration है वो निवेश करना पड़ेगा। अगर आप पूरा का पूरा सेल कंसिडरेशन निवेश नहीं करते हैं या पूरा का पूरा कैपिटल गेन निवेश नहीं करते हैं तो वो प्रोपोर्शनेटली आपको टैक्स बेनिफिट एग्जम्पशन का मिलेगा।
हम्म।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। समय की थोड़ी कमी थी, सवाल और भी थे लेकिन अभी इतने ही सवालों को हम शामिल कर पाएंगे, लेकिन हम बहुत बहुत धन्यवाद आपका आज समय देने के लिए, विस्तार से समझाने के लिए हर एक पहलू को लेकर कि कैसे property में आ, किस तरीके के टैक्स लाइबिलिटी बन सकती है और उन टैक्स को आप बचा कैसे सकते हैं, इसके भी तरीकों पर हमने चर्चा की। बहुत बहुत धन्यवाद आपका आज अपना कीमती समय हमें देने के लिए। चलिए फिलहाल इस खास पेशकश में इतना ही, लेकिन आप बने रहिए हमारे साथ, खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। नमस्कार।